हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? CSIR NET का ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और उसी एप्लीकेशन प्रोसेस का एक स्टेप बाय स्टेप गाइड मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त बहुत एंग्जाइटी होती है स्टूडेंट्स को। कई सारे स्टूडेंट्स को एप्लीकेशन फॉर्म में कहाँ पे क्या भरना है ये समझ में नहीं आ जाता आता है और उनको थोड़ी सी हेल्प की ज़रूरत होती है और इसीलिए ये वीडियो हम बना रहे हैं। ठीक है, तो आ, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें लेकर रेडी रहना है, आ, तैयार रहना है, ताकि ये फॉर्म आप आधे घंटे में मैक्स पूरा का पूरा फिलअप कर दो। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं आपके लिए। ठीक है, तो जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने जाओगे तो सबसे पहली चीज़ ज़रूरी है कि कौन से वेबसाइट पे जाना है। अब अगर आप CSIR NTA 2023 दिसंबर ऐसा कुछ सर्च करोगे तो आपको कुछ और ही दिखेगा। आपको एक पुराना वेबसाइट दिखेगा जो पिछले <coughs> पिछले बार के मतलब जून के एग्जाम के लिए बना था। ठीक है, तो अभी जो दिसंबर 2023 का वेबसाइट है वो थोड़ा सा अलग है। उसका वेबसाइट क्या है तो www.csirnetnta.ac.in। ठीक है, पिछली बार के एग्जाम के टाइम पे यहाँ पे AC नहीं था, यहाँ पे NIC था। ठीक है, तो याद रखना ये ac.in ये सही वेबसाइट है। इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हुआ है कि फॉर्म एग्जैक्टली है कहाँ पे, ढूंढा कैसे जा सकता है। तो ये ध्यान रखिए csirnet.nta.ac.in। ठीक है, अब ये फॉर्म भरने से भी पहले आपको कुछ चीजें तैयार रखनी है। वो क्या क्या है, तो सबसे पहले बीएससी का मार्क लिस्ट, बीएससी का मार्क लिस्ट आपके पास तैयार होना चाहिए, क्योंकि आपको क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस में बीएससी के मार्क्स एंटर करने होते हैं। दूसरा है एमएससी का मार्क लिस्ट, वो भी मार्क्स एंटर करने होते हैं, वो भी आपको तैयार रखना है। अब तीसरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान से सुनिए और इसके बाद ही फॉर्म शुरू करना है भरना कि नहीं, ये देखिए। Phone number and email ID for OTP. तो आपको एक ईमेल आईडी पे भी ओटीपी जाएगा, फोन नंबर पे भी ओटीपी आएगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स का ईमेल आईडी तो चलो वो बहुत आसानी से आप खोल लेते हो, वहां पे साइन इन कर लोगे, ईमेल आईडी में ओटीपी क्या आया है ये देख लोगे, या फिर आपके फोन पे भी ऐप होता है। फोन नंबर का कुछ स्टूडेंट्स दिक्कत करते हैं। फोन नंबर एंटर करते वक्त अपने पेरेंट्स का, अपने भैया का, दीदी का, छोटे भाई का, बहन का ऐसा फोन नंबर दे देते हैं, कभी-कभी दोस्त का फोन नंबर दे देते हैं। तो याद रखिए कि ये फोन नंबर आपके हाथ में होना चाहिए, उस फोन नंबर वाला फोन आपके हाथ में होना चाहिए, क्योंकि ओटीपी आने वाला है उस फोन पे। अगर किसी और का फोन नंबर होगा तो उनको कॉल करोगे, फिर उनको कॉल करके वहां पे ओटीपी आएगा, फिर वो ओटीपी यहां पे एंटर करोगे। इतनी सारी झंझटों में मत पड़िए, आपके हाथ में जो फोन है वही फोन नंबर वहां पे एंटर करिए। ठीक है।
ऑल राइट, तो और चौथी चीज एक आईडी कार्ड चाहिए। तो चार पांच आईडी कार्ड के ऑप्शंस हैं, उनमें से कोई भी एक आईडी कार्ड चलेगा। आधार कार्ड है तो वो चलेगा, पैन कार्ड भी चलेगा, ठीक है, आ, आपका ड्राइविंग लाइसेंस है तो ड्राइविंग लाइसेंस भी चलेगा, ठीक है। तो ऐसे तीन चार आईडी कार्ड्स के चॉइसेस हैं आपके पास। वो आईडी कार्ड आपके पास रखना क्योंकि उसका नंबर आपको यहाँ पे फॉर्म में एंटर करना है। वो आईडी कार्ड नंबर आपके एडमिट कार्ड पे भी आएगा, हॉल टिकट पे भी आएगा और वो चेक किया जा सकता है ड्यूरिंग द एग्जाम, ठीक है। तो ये चार चीजें आई होप आपने जमा कर ली है। चलिए शुरुआत करते हैं Exam Form फिल करने के लिए। तो सबसे पहले आ, ये Exam Form मिलेगा कहाँ पे, जाने से पहले, उस Exam Form तक जाने से पहले यहाँ पे इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना। इस इंफॉर्मेशन पे क्लिक करके एक ब्रोशर आपको दिखेगा, ठीक है। ये ब्रोशर आपको सबसे पहले पढ़ लेना है, ठीक है। और आपको जाना है आ, बाद में joint CSIR UGC NET registration open, ठीक है, इस लिंक पे जाना है ताकि आप Exam Form भर सको, ठीक है। तो सबसे पहले जो रजिस्ट्रेशन वाला लिंक है, ठीक है, इस लिंक पे अगर आप क्लिक करते हो, इस लिंक पे अगर आप क्लिक करते हो तो इस क्लिक लिंक पे क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे चले जाओगे। तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर है, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का भी लिंक है, ठीक है। अगर आपने आपने अगर ऑलरेडी रजिस्टर कर लिया है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, वो रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे एंटर करिए, पासवर्ड एंटर करिए, यहाँ पे जो सिक्योरिटी पिन है वो यहाँ पे एंटर करिए और लॉग इन करिए, आप डायरेक्टली चले जाओगे। ये उनके लिए होगा जिन्होंने पहले से रजिस्टर किया हुआ है, फॉर्म फिलिंग आधे तक ही किया है और उसके बाद फिर से वो फॉर्म फिलिंग कंटिन्यू करना चाहते हैं क्योंकि पिछली बार टाइम नहीं मिला था। ऐसे अगर कैंडिडेट्स है तो उनके लिए ये है। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो न्यू कैंडिडेट्स रजिस्टर हियर वाला लिंक है, यहाँ पे क्लिक करिए, ये ग्रीन वाला बटन है, यहाँ पे क्लिक करिए, ठीक है। ये जब ओपन करोगे तो यहाँ पे भी आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन का लिंक मिलेगा, ठीक है। यहाँ से भी आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन मुझे मिल जाता है, एक नए टैब में ये खुल गया है। Joint CSIR UGC NET national eligibility test for JRF and lecturership December 2023, ठीक है। ये डेट ध्यान से देखना, जून 2023 का या दिसंबर 2022, जून 2023, इसका भी इंफॉर्मेशन ब्रोशर सर्कुलेट हो रहा है, कंफ्यूज मत होना। दिसंबर 2023 ये चेक कर लेना प्रॉपरली, ठीक है। एक बार ये इंफॉर्मेशन ब्रोशर मिल गया तो उसके बाद आप वापस जा सकते हो। उसके बाद वापस जाने के बाद यही जो पहले पेज हमने देखा था रजिस्ट्रेशन का, वो पेज यहाँ पे आ जाएगा। आ, ये सारी जानकारी, ये सारे इंस्ट्रक्शंस जो है वो यहाँ पे देख लीजिए। पासवर्ड कैसे रीसेट करना है, पासवर्ड किस तरह का पासवर्ड होना चाहिए, एप्लीकेशन नंबर है वो बहुत ज़रूरी है, लिख के रखिए या फिर आपके ईमेल में भी आएगा वो मार्क करके रखिए कहीं पे।
ठीक है, और ये सब होने के बाद यहाँ पे एक चेकबॉक्स आएगा, इस चेकबॉक्स पे क्लिक कर लीजिए। इस चेकबॉक्स पे क्लिक करोगे तो फिर आप यहाँ पे जाके क्लिक here to proceed यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, तब आपका जो भी इंफॉर्मेशन है रजिस्ट्रेशन का वो फिलअप करने का लिंक आपके पास आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने प्री फिल किया है, मेरी खुद थोड़ी सी जानकारी मैं यहाँ पे भर के मैंने रखी है। ठीक है, और ये पर्सनल डिटेल्स है, ये आप लिखते रहना। ठीक है, अब ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको जब भी एग्जाम सेंटर अलॉट होता है तो आपका प्रेजेंट एड्रेस जो है उसके आसपास का सेंटर अलॉट होगा। ठीक है, अब होता कैसा है कि जैसे मान लो यहाँ पे हम पुणे में हैं, तो पुणे में पढ़ने के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स नागपुर से आते हैं, नासिक से आते हैं, सोलापुर से आते हैं, ठीक है, इवन आंध्र प्रदेश से कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं। तो वो जब अपना एड्रेस भरते हैं, अगर आपको पुणे में ही एग्जाम देना है, ठीक है, अगर आपको जिस जगह पे अभी आप हो वहां पे ही एग्जाम देना है, तो आपका प्रेजेंट एड्रेस वो भरिए। ठीक है, where you want exam centre. ठीक है, आपका एग्जाम सेंटर का प्रेफरेंस इसके बेसिस पे डिसाइड हो सकता है। ठीक है, सो कई बार क्या होता है, Exam Form अगर कोई लेट फिलअप कर रहा है तो उनको ये एग्जाम सेंटर कहाँ पे है, एग्जाम सेंटर मिलने में दिक्कतें हो सकती हैं, क्योंकि मान लो मैं पुणे में हूँ, पुणे में बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया है, तो पुणे के सारे एग्जाम सेंटर्स भर जाते हैं। ठीक है, और पुणे के सारे एग्जाम सेंटर्स भर गए तो आपको पुणे का लोकेशन नहीं मिलेगा, आपको पुणे के आसपास के एरियाज का मिल सकता है या कहीं दूर का भी मिल सकता है। तो इसीलिए जब भी आपको एग्जाम सेंटर आपके चॉइस का चाहिए, एक तो Exam Form जल्दी भरो, डेडलाइन का इंतजार मत करो, आज ही भर दो। ठीक है, आज ही, आज शाम को, रात को या कल सुबह बैठ जाओ और इमीडिएटली Exam Form भर दो, देर मत करिए। ठीक है, यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस प्रॉपरली लिखिए, ऑलराइट, और आपका परमानेंट एड्रेस वो होना चाहिए जहां पे हमेशा कोई ना कोई रहता है। कि अगर मान लो CSIR NTA ने आपका जो सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट आपको भेजना है, उनको पोस्ट के थ्रू भेजना है, तो वो कौन से एड्रेस पे जाना चाहिए, वो वाला एड्रेस यहाँ पे लिखिए। ठीक है, अब मैंने क्या किया है, मैंने save as present address mark किया है क्योंकि मेरा करंट एड्रेस, ठीक है, मेरा प्रेजेंट एड्रेस और मेरा परमानेंट एड्रेस ये दोनों सेम है। ठीक है, मगर आप पढ़ाई के लिए कहीं और गए हो तो आपका परमानेंट एड्रेस आपके ओरिजिनल गांव का होगा और प्रेजेंट एड्रेस अभी जहां पे आप हो वो होगा। इस तरह से ये भरना। तो आप जहां पे रहते हो उस हिसाब से आप एग्जाम सेंटर या एग्जाम सिटी का चॉइस दे सकते हो। ठीक है, तो ये एक पॉइंट याद रखना इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद आ, नीचे चले जाइए, एक सिक्योरिटी पिन आपको जनरेट करना पड़ेगा, पासवर्ड कंफर्म करना पड़ेगा। Enter security pin, security pin enter करिए, सबमिट करिए और आगे बढ़िए। ठीक है, ये होने के बाद आपको आ, आपने जो Exam Form भरा है उसके डिटेल्स कंफर्म करने का एक यहाँ पे पेज आएगा। ठीक है, तो आपने जो भरे हुए डिटेल्स है ये कंफर्म करिए। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको नजर आ रहे हैं, my name, father's name, mother's name, date of birth, mobile number, email ID और जेंडर। ठीक है, यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक करते करना स्टार्ट मत करिए। ठीक है, ये यहाँ पे दिया है ताकि बाद में स्पेलिंग मिस्टेक्स हो गई है और आप टेंशन में आ गए हो, ऐसा ना हो। ठीक है, बहुत ही ध्यान से ये चीजें सारी भर दीजिए। ठीक है, एक बार आपने पूरा का पूरा ये सारी चीजें चेक कर ली कि आपने नाम सही लिखा है ना, ये नाम क्या आपके बीएससी एमएससी मार्क लिस्ट के साथ मैच होता है ना, ये सब आपने चेक कर लिया है। आपका जो आईडी कार्ड है, जो आईडी कार्ड आप एग्जाम में ले जाओगे, क्या उस आईडी कार्ड पे और ये यहाँ पे आपने फिलअप किया हुआ नाम, क्या ये दोनों सेम है? आपके फादर का नाम, मदर का नाम, date of birth, mobile number, email ID और जेंडर, क्या ये सब कुछ इंफॉर्मेशन सही है? अगर सही है तो यहाँ पे ये जो डिक्लेरेशन है यहाँ पे I agree पे क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, एक बार ये सारा आपका हो गया तो यहाँ पे ऐसे सारी चीजें ग्रीन हो जाएंगी और फिर आप सबमिट एंड सेंड ओटीपी इस पे जा सकते हो। अगर आपको इनमें से जो भी जानकारी आपने भरी है उनमें से कोई जानकारी मॉडिफाई करनी है, एडिट करनी है, तो एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म का ऑप्शन सेलेक्ट करिए। ठीक है, आप सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे चले जाओगे तो ईमेल पे एक ओटीपी आ जाएगा। ठीक है, इसीलिए मैंने कहा था स्टार्टिंग में ही कि ईमेल आपके सामने ही रखना, फोन में लॉग्ड इन रखना। ईमेल पे ओटीपी आता है, आ, उस ओटीपी को एंटर करो और फिर आप आ, आपका ईमेल वेरीफाई हो जाएगा और आप, आप आ, आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो चुका है। रजिस्ट्रेशन के बाद अब आपको करना है लॉगिन। ठीक है, सो लॉगिन करते वक्त अब ये एप्लीकेशन नंबर कहाँ से आएगा, ये एप्लीकेशन नंबर ये आपको मिलेगा आपके ईमेल में। ठीक है, ये एप्लीकेशन नंबर आपके ईमेल में आ चुका होगा। तो ईमेल में CSIR NTA का एक ईमेल आ चुका होता है, उसमें एप्लीकेशन नंबर, ओटीपी ये दोनों लिखी होती हैं। ठीक है, अगर ईमेल में कुछ मिल नहीं रहा है तो check your spam folder, check spam folder also. ठीक है, अगर आपके इनबॉक्स में नहीं आता है, CSIR का ओटीपी अगर नहीं आ रहा है, इनबॉक्स में दिख नहीं रहा है, तो आपका एक स्पैम का फोल्डर भी होता है, वो फोल्डर ईमेल आईडी के साथ चेक कर लीजिएगा। फिर आपका एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन ये जो है वो एंटर कर लीजिए, आपका लॉगिन भी प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ठीक है, एक बार लॉगिन कर लिया तो वहां पे आपको दिखेगा कि रजिस्ट्रेशन आपने पूरा कर लिया है।
ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन का कोई टेंशन नहीं है आपको। एप्लीकेशन फॉर्म इनकम्प्लीट है और फी पेमेंट इनकम्प्लीट है, ये दिखेगा। इसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर भी आएगा, ये एप्लीकेशन नंबर भी नोट डाउन कर लेना, कहीं पे लिख के भी रख सकते हो, या फिर आपके फ़ोन में कोई नोट्स का ऐप होगा या व्हाट्सएप पे खुद को मैसेज करके रख सकते हो कि सीएसआर का एप्लीकेशन नंबर ये है, ताकि ये हमेशा आपके पास रहे। ठीक है, अब इसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करने के लिए इस बटन पे क्लिक करिए और फिर आपकी सारी जानकारी के लिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन आएगी। कुछ फील्ड्स प्री फील्ड होगी जो आपके रजिस्ट्रेशन से आएगी, बाकी सारे फील्ड्स भरना स्टार्ट करिए। ठीक है, यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करते वक्त आपका अगर कोई रिजर्व क्लासेस का कैटेगरी है तो वो भी प्रॉपरली सिलेक्ट करिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये एक बार हो गया है तो आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी यहाँ पे भर दीजिएगा। ठीक है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स में एड्रेस, फोन नंबर, ये सब कुछ आ जाएगा। ऑलराइट, उसके बाद आधार कार्ड नंबर भी पूछा जाएगा। यहाँ पे लेफ्ट में आपको दिखेगा कि आप क्या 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 देख रहे हो। पर्सनल डिटेल्स है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, आधार डिटेल्स है, एग्जाम सेंटर डिटेल्स है। तो ये सारी चीज़ें एक एक करके भरते जा रहे हो। पर्सनल और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपने भर दी है। तीसरा है आधार डिटेल्स। ठीक है, तो आपके पास आधार नंबर है कि नहीं है ये यहाँ पे पूछा जा रहा है। है तो येस करिए, नहीं है तो नो करिए। ठीक है, आ, पूरा आगे बढ़िए। वहाँ पे आधार डिटेल्स एंटर कर ली या छोड़ दी आपने, जो भी है। नेक्स्ट आएगा एग्जाम सेंटर डिटेल्स। ठीक है, अब एग्जाम सेंटर डिटेल्स में ये पूछा जा रहा है कि आप किस एग्जाम के लिए अप्लाई कर रहे हो। ठीक है, सो यहाँ पे ये एक चीज मैं आपको क्लैरिफाई करना चाहता हूं, जेआरएफ किसको भरना है। JRF is for all below age limit. ठीक है, एज लिमिट के नीचे जो स्टूडेंट्स हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, उन सभी को जेआरएफ ही भरना है, उनको एलएस नहीं भरना है। एलएस का ऑप्शन किसके लिए होता है? All above age limit. Age limit जिन्होंने पार कर दिया है उनके लिए लेक्चररशिप का मतलब एलएस का ऑप्शन होता है। ठीक है, तो आपको हमेशा जेआरएफ का ही ऑप्शन भरना है। Junior research fellowship and assistant professor, यही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। ठीक है, आपको एलएस का ऑप्शन सिलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि कुछ कोई कोई ना कोई कैंडिडेट होगा ही कि वो सोचेंगे कि अरे मुझे तो पीएचडी नहीं करना है, मैं तो टीचर बनना चाहता हूँ कॉलेज में। ठीक है, <clears throat> तो मुझे तो जेआरएफ का ऑप्शन नहीं चाहिए, मुझे तो लेक्चररशिप का ऑप्शन चाहिए। तो लेक्चररशिप का ऑप्शन अगर आप एज लिमिट के अंदर हो तो आपके लिए वो है ही नहीं। ठीक है, आ, आपको पता है कि जेआरएफ के लिए एज लिमिट होता है, ठीक है, बट एलएस के लिए अप्लाई करने का कोई एज लिमिट नहीं है। तो जो लोग जेआरएफ के एज लिमिट में फिट नहीं होते हैं उनके लिए एलएस का ऑप्शन होता है, तो आप सबको जेआरएफ ही भरना है। ठीक है, तो ये एक कंफ्यूजन मत होने दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद उसके बाद आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे क्वेश्चन पेपर का मीडियम क्या होना चाहिए। तो मान लो कि यहाँ पे इंग्लिश मीडियम अगर आपने सिलेक्ट किया तो सारे क्वेश्चंस इंग्लिश में आएंगे। अगर आपने हिंदी मीडियम सिलेक्ट किया तो सारे क्वेश्चंस हिंदी में नहीं आएंगे, सारे क्वेश्चंस हिंदी में भी आएंगे और इंग्लिश में भी आएंगे, बाइलिंगुअल पेपर बनेगा, ठीक है। तो इंग्लिश का मतलब है सिर्फ इंग्लिश में क्वेश्चंस आएंगे, हिंदी का मतलब है इंग्लिश में भी और हिंदी में भी बाइलिंगुअल पेपर आपको मिलेगा, ठीक है। सो ये आप इंग्लिश में कितना कंफर्टेबल हो इसके बेसिस पे डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। स्पेशली जनरल एप्टीट्यूड में कभी-कभी ये बहुत काम की चीज़ है कि अगर अंग्रेजी में लिखा हुआ क्वेश्चन समझने में दिक्कत होती है तो हिंदी वाला पार्ट भी सिलेक्ट कर लो, वही क्वेश्चन हिंदी में पढ़ोगे तो शायद थोड़ा सा कुछ और आइडिया आ जाता है और सॉल्व करने में आसानी होती है, ठीक है। अब बाकी सारे subject opted, first exam, first choice for exam city and so on and so forth, ये भरते जा सकते हो। सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन भी भर लीजिए। एनालिटिकल और इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, फिजिकल, ये अगर नहीं है आपका तो जैसे मान लो मेडिसिनल Chemistry होता है, इंडस्ट्रियल Chemistry होता है, अप्लाइड Chemistry होता है, वैसा अगर कोई कोर्स है तो आप अदर ये ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। अदर ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद एक और यहाँ पे फील्ड आ जाता है जहां पे आप अदर स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट ये सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद आपके एग्जाम, एग्जाम सिटी का सिलेक्शन कर लीजिए, जो भी चार आपके चॉइसेस हैं, ठीक है। सो स्टेट सिलेक्ट करिए और सिटी सिलेक्ट करिए, ये करते जाइए। एक बार पूरा हो जाएगा तो उसके बाद आप आगे चले जाओगे तो यहाँ पे हम चेक कर रहे थे एग्जाम सेंटर डिटेल्स, ठीक है। एग्जाम सेंटर डिटेल्स के बाद थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपसे पूछी जा रही है कि आपके पेरेंट्स के बारे में पूछा जा रहा है और क्या आपका मास्टर्स डिग्री कंप्लीटेड है या रिजल्ट अवेटेड है, ठीक है। सो अगर मास्टर्स डिग्री कंप्लीटेड नहीं है आपकी, आप अगर फाइनल ईयर मास्टर्स डिग्री में हो तो यहाँ पे नो सिलेक्ट करिए और रिजल्ट अवेटेड के लिए येस सिलेक्ट करिए, ठीक है। अगर मास्टर्स डिग्री कंप्लीट हो चुकी है तो येस यहाँ पे करिए और यहाँ पे नो करिए, ठीक है। उसके बाद ये एंटर कर लीजिए, I agree पे क्लिक कर लीजिए और सेव एंड नेक्स्ट करोगे तो आगे आप चले जाओगे। अब यहाँ पे आपके क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अब ये क्वालिफिकेशन डिटेल्स कहाँ से आ, आपको मिलेंगे? सबसे पहले graduation details. So gradual graduation मतलब यहाँ पे क्या आएगा, बीएससी, ठीक है। मेजॉरिटी कैंडिडेट्स बीएससी के रहेंगे, कुछ बी फार्म किए हुए कैंडिडेट्स रहेंगे, कुछ बीई के होंगे, कुछ बीटेक किए होंगे, ठीक है। अब बाकी जो कैंडिडेट्स है B pharm, BSc honours, BTech, BE, BSc four, BS four years, BS four years equivalent और मोर, बीएस एमएस, ठीक है। ये आ, सब कुछ अगर है तो ये बहुत क्लियर है। मगर आप में से कोई अगर तीन साल का बीएससी कोर्स कर रहा है।
ठीक है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि इनमें से क्या एंटर करना है। तो इसके लिए भी आप अदर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और अदर वाला ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कोर्स स्ट्रीम अदर सिलेक्ट किया है और बीएससी Chemistry ऐसा लिखा है। तो ये तीन साल का कोर्स था मेरा, चार साल का नहीं था, इसलिए मैंने बीएससी Chemistry यहाँ पे लिख दिया। या फिर दूसरा आप कर सकते हो बीएस फोर इयर्स इक्विवेलेंट और मोर, तो बीएस इक्विवेलेंट ये आप सिलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये चार साल का कोर्स है, तो वो सेम नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद बाकी सारी जानकारी बीएससी के बारे में, आपके मार्क्स और ये सारी चीजें भर दीजिए। सेम चीज आपको करनी है जब आप सो ग्रेजुएशन मतलब ये बीएससी के डिटेल्स है, आ, वैसे ही एमएससी के डिटेल्स भी यहाँ पे नीचे भरने हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन डिटेल्स, तब ये एमएससी के डिटेल्स हैं, ये भी आपको एंटर करने हैं। वहां पे भी सेम करिए, यहाँ पे एमएस इक्विवेलेंट आप सिलेक्ट कर सकते हो या फिर अदर सिलेक्ट करके एमएससी Chemistry ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गए क्वालिफिकेशन डिटेल्स। इसके बाद एडिशनल डिटेल्स क्या है। अब यहाँ पे जो पहले क्वालिफिकेशन डिटेल्स भर रहे थे, मार्क्स एंटर करने के लिए आपके मार्क लिस्ट्स आपके पास रखिए, तैयार रखिए, ताकि वहां पे कहीं पे गड़बड़ ना हो मार्क्स एंटर करते वक्त, ठीक है। फिर एडिशनल डिटेल्स है क्या क्या आप डॉक्टरल स्टूडेंट हो। डॉक्टरल स्टूडेंट मतलब क्या है कि क्या आपका पीएचडी चल रहा है, ठीक है। तो पीएचडी चल रहा है तो यस करिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। माइनॉरिटी कम्युनिटीज में अगर आप आते हो, मुस्लिम, सिख आ, या फिर क्रिश्चियन कम्युनिटीज में आते हो, तो यहाँ पे आ, आपको आपका कम्युनिटी सिलेक्ट करना है, ठीक है। और बाकी यहाँ पे I agree करिए, आगे बढ़िए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट होता है कि आपका फोटो और सिग्नेचर ये अपलोड करना होता है आपको, ठीक है। तो आपका फोटो यहाँ पे अपलोड करिए, फोटो का साइज फॉर्मेट यहाँ पे देखिए, ठीक है। ये साइज फॉर्मेट कैसे करना है, 10 केबी से दो सौ केबी के बीच में कैसे लाना है, इसके बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप जाके चेक कर सकते हो। वैसे ही सिग्नेचर का भी फॉर्मेट 4 केबी से 30 केबी के बीच में आना चाहिए, ठीक है। आ, ये सब होने के बाद ये एक बार आपने अपलोड कर लिया तो अगेन सेव एंड नेक्स्ट करिए। उसके बाद आता है फॉर्म वेरिफिकेशन, ठीक है। यहाँ पे आपको ये सारी जानकारी रिव्यू करनी है फाइनल सबमिट करने से पहले, बट उससे भी पहले आपका फोन नंबर वेरीफाई कर लीजिए यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। सो यहाँ पे क्लिक करूंगा तो मेरे फोन पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी मैं भर दूंगा और फोन नंबर वेरीफाई हो जाएगा। फोन नंबर वेरीफाई होने के बाद फिर से यही पेज आएगा जहां पे phone number has been verified ऐसा यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करोगे तो सारी चीजें आप चेक कर लेना कि यहाँ पे जो, जो लिखा है वो सब सही है कि नहीं। अगर कुछ गड़बड़ी लगती है तो यहाँ पे बैक करिए और एडिट करिए, ठीक है। एक बार आपने ये सबमिट बटन क्लिक कर लिया, ठीक है, एक बार सबमिट पे क्लिक कर दिया तो फिर ये आ जाएगा कि यहाँ पे क्या का क्या क्या चीजें आपने, please review the following information before final submit, ठीक है। ये इंफॉर्मेशन एक और बार रिव्यू कर लीजिए, प्रॉपर किया है कि नहीं आपने ये चेक।
कोर्स, जो भी चीज़ें हैं सारी चेक कर लीजिए और फिर फाइनल सबमिट कर दीजिए। फाइनल सबमिशन के बाद आपने जो जो इन्फॉर्मेशन भरी है कैटेगरीज के हिसाब से, जेंडर के हिसाब से, आपके कोर्स के हिसाब से, उसके बेसिस पे डायरेक्टली मुझे जो Exam Form का अमाउंट है वो यहाँ पे दिख जाएगा। ठीक है, तो आपको फिर जाके ढूंढना नहीं है कि कितना अमाउंट पे करना है, क्या है, वो अमाउंट यहीं पे आपको नजर आएगा। ठीक है, पे नाउ पे क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप पेमेंट गेटवे भी की तरफ जाओगे। यहाँ पे कितना फी है, एप्लीकेशन नंबर क्या है आपका और आपका नाम, ये सब दिखेगा। S B I E P S से भी कर सकते हो, आई सी आई सी आई बैंक के पोर्टल से भी कर सकते हो। ठीक है, तो कुल मिलाकर Exam Form भरने का ये प्रोसीजर था। 20 मिनट में मैंने आपको समझा दिया है। मैक्सिमम आधा घंटा आ, लगेगा आपको Exam Form पूरा भरने के लिए, अगर आपने सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास रखे तो। ठीक है, तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स है याद रखिए, ये चार डॉक्यूमेंट्स आपको रखने हैं आपके पास। बीएससी मार्क लिस्ट, ठीक है, BSc mark list, MSc mark list, phone number and email ID for OTP and ID card, जिसका एक आईडी कार्ड नंबर आपको एंटर करना। ठीक है, आपको कोई भी दिक्कत आती है Exam Form भरते वक्त, कोई चीज समझ में नहीं आती तो नीचे कमेंट्स में हमें जरूर बताइएगा। ठीक है, ताकि कमेंट्स में जो जो आपके सवाल आते हैं, क्वेरीज आते हैं, उसका भी हम निरसन, उसका भी जवाब हम वहीं पे आपको बता सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ऑल द बेस्ट। बिना नर्वसनेस के फॉर्म फिलअप कर दीजिए और CSIR NET की तैयारी में वापस लग जाइए। Thank you for watching. Video को शेयर जरूर करिए अपने सारे दोस्तों के साथ जिनको Exam Form भरने में दिक्कत आ रही है, ताकि वो भी बिना नर्वसनेस के फॉर्म भर सके। Good bye and happy learning.